नमस्कार, मैं हूँ नीरज जैन। लोकायत द्वारा आयोजित ये व्याख्यान बजट 2021-22 इसमें आम लोगों के लिए क्या है, इसके दूसरे भाग में आपका स्वागत करता हूँ। अभी कुछ महीनों पहले सीएसओ ने आंकड़े दिए कि Q2 2020-21 में भारत का विकास दर थोड़ा बेहतर हो गया था और अब वो माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट रह गया है, यानी सिकुड़न पहले की तुलना में थोड़ी कम रह गई है। उसके बाद अभी कुछ दिन पहले आंकड़ा आया कि जीडीपी का विकास दर अब पॉजिटिव में चला गया है और Q3 2020-21 में विकास दर 0.4% हो गया है, प्लस 0.4%। अर्थशास्त्रियों ने कहना शुरू कर दिया कि हमने कहा था ना कि भारतीय इकोनॉमी का वी शेप्ड रिकवरी होगा मोदी सरकार की नीतियों के चलते, और वो इन आंकड़ों से साबित हो रहा है, यानी अगले साल में इकोनॉमी बहुत तेजी से बढ़ेगी। थोड़ा इसका और गहराई में विश्लेषण करें। जैसा कि हमने पिछले साल के अपने व्याख्यानों में बताया था, भारत सरकार का जो रिलीफ पैकेज था, जिसके बारे में प्रधानमंत्री ने खुद घोषणा की थी कि वो 20 लाख करोड़ का है, यानी जीडीपी का 10%, वो पूरा आंकड़ों का घोटाला था। सरकार ने असल में अधिक से अधिक 2 लाख करोड़ रुपए का खर्चा किया है, यानी जीडीपी का सिर्फ 1%। दुनिया के ज्यादातर जो बड़े देश हैं उनका जो रिलीफ पैकेज था वो 5%, 7%, 10%, यहां तक कि अमेरिका का रिलीफ पैकेज अभी बिडेन ने जो अनाउंस किया है वो शामिल कर लिया जाए तो वो जीडीपी का 20% हो जाता है। लेकिन हमारे देश की सरकार ने सिर्फ जीडीपी का 1% खर्चा किया। तो भारत की जो ये इकोनॉमिक रिकवरी हुई है ये भारत सरकार के रिलीफ पैकेज के चलते नहीं हुई है, इन्होंने तो कुछ किया ही नहीं, सिर्फ इकोनॉमी को लॉकडाउन कर दिया। अब जब इकोनॉमी को पूरी तरह से लॉकडाउन कर दोगे, उसके बाद जब जून के बाद लॉकडाउन उठाना शुरू करोगे तो थोड़ी तो इकोनॉमिक रिकवरी होगी ही, उसमें सरकार का क्या श्रेय? यानी जो Q2 और Q3 में थोड़ी रिकवरी हुई है उसका भारत सरकार की नीतियों से कोई लेना देना नहीं है, उसका संबंध लॉकडाउन के उठाने से है। अब इसका यदि इसके पीछे एक और कारण पे चले तो हमको समझ में आएगा कि फिलहाल ये इकोनॉमी जैसी चल रही है उसमें ये जो थोड़ी सी इकोनॉमिक रिकवरी दिख रही है शायद ये भी ज़्यादा दिन ना चले। उसके लिए ये स्लाइड देखिए। जीडीपी के आंकड़ों में उसके जो अलग-अलग भाग होते हैं उसमें एक आंकड़ा आता है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, उसको हिंदी में बोलते हैं निजी अंतिम उपभोग व्यय। ये आंकड़ा ये दर्शाता है कि जो जीडीपी का विकास दर है उसमें लोगों का जो उपभोग बढ़ा है उसका कितना योगदान है, यानी डिमांड का कितना योगदान है।
आंकड़ा ये बता रहा है कि जीडीपी का विकास दर था माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, लेकिन प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर गिरा है माइनस इलेवन पॉइंट थ्री परसेंट से, यानी लोगों की स्थिति और भी बुरी हुई है। अच्छा, अब जब लॉकडाउन उठाया जाता है तो मध्यम वर्ग और उच्च मध्यम वर्ग का कंजम्पशन नॉर्मल पे आ जाएगा। इसका मतलब है कि जो गरीब लोग हैं उनका कंजम्पशन माइनस इलेवन पॉइंट थ्री से भी ज्यादा गिरा है। और यदि पहले छह महीने का आंकड़ा लें तो लोगों का कुल कंजम्पशन माइनस नाइनटीन परसेंट से गिरा है, यानी गरीब लोगों का कंजम्पशन इससे भी ज्यादा गिरा है। इसका मतलब है कि जो इकोनॉमिक रिकवरी है ये डिमांड के बढ़ने से नहीं हुई है, बल्कि इकोनॉमिक रिकवरी इसलिए है क्योंकि प्राइवेट सेक्टर ने अपना निवेश बढ़ाया है, अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है। और जाहिरा तौर पर यदि डिमांड नहीं बढ़ रही तो प्राइवेट सेक्टर बहुत ज़्यादा अपना इन्वेस्टमेंट नहीं बढ़ाने वाला, यानी ये रिकवरी यदि ऐसी ही चलती रही, भारत सरकार ने कुछ नहीं किया डिमांड बढ़ाने के लिए, तो ये रिकवरी बहुत लंबे समय तक नहीं चलने वाली है। और बजट से यही अपेक्षा की जानी चाहिए कि 2021 का जो बजट आया उसमें सरकार अपने खर्चे बढ़ाए और इकोनॉमी को बूस्ट दे। तो सरकार ने बजट में क्या किया, अब जरा इस साल के बजट आंकड़े देखे जाएं। बजट में तीन आंकड़े आते हैं, उसको जरा मैं समझा दूं। वो तीन आंकड़े हैं बजट एस्टिमेट यानी बजट का अंदाज, दूसरा है रिवाइज्ड एस्टिमेट जिसको हिंदी में बोलते हैं सुधारित अंदाज, और तीसरा है एक्चुअल्स यानी वास्तविक। बजट अंदाज का मतलब होता है कि जैसे इस साल 2021 के बजट में सरकार ने अंदाज लगाया है कि 2021-22 में वो कितना खर्च करेगी, इसको बोलते हैं बजट अंदाज। अगले साल जब बजट फरवरी में प्रस्तुत होगा तब तक सरकार को एक अंदाज लग चुका होगा कि वो इस साल में कितना खर्च करने वाली है, लेकिन सही आंकड़ा इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि बजट प्रस्तुत होता है फरवरी में और वित्तीय वर्ष चलता है मार्च तक। तो इसलिए अगले साल के बजट पेपर्स में यानी 2022 के बजट में सरकार 2021-22 का सुधारित अंदाज प्रस्तुत करती है कि इस साल कितना खर्च वो करने वाली है। मई तक आते आते वित्तीय वर्ष पूरा हो चुका होता है और सरकार के पास यह आंकड़ा आ चुका होता है कि 2021-22 में उसने वास्तविक कितना खर्च किया, यानी 2023 के बजट पेपर्स में 2021-22 का वास्तविक आंकड़ा आ जाता है कि सरकार ने कितना खर्च किया। यानी किसी भी साल में सरकार ने सही अर्थों में, वास्तविक अर्थों में कितना खर्च किया, ये आंकड़ा दो साल बाद के बजट पेपर्स में आता है। तो चलिए अब इस साल के बजट आंकड़ों को देखें 2021 के बजट पेपर्स में। इस साल 2020-21 का जो सुधारित अंदाज है, यदि हम उसकी तुलना करें 2020-21 के बजट अंदाज से, तो ये पता चलता है कि सरकार ने इस साल अपने खर्चे तेरह दशमलव चार प्रतिशत से बढ़ाए। यदि हम इसकी तुलना उसके पिछले साल से करें, यानी 2018-19 का वास्तविक और 2019-20 का वास्तविक, पहले और दूसरे कॉलम इस टेबल के, तो पिछले साल सरकार ने अपने बजट खर्चों में 16 प्रतिशत की बढ़ोतरी की थी। यानी महामारी के काल में भी सरकार ने उसके पिछले नॉर्मल साल की तुलना में कम खर्चों में बढ़ोतरी की है। और अब यदि हम इस साल का आंकड़ा देखें, 2021-22 का जो सरकार ने बजट में अंदाज प्रस्तुत किया है, तो वो पिछले साल के सुधारित अंदाज से सिर्फ 0.95 परसेंट यानी एक प्रतिशत से भी कम बढ़ोतरी हुई है। यानी सरकार ने इस साल अपने बजट में कोई विशेष खर्चों में बढ़ोतरी करने का प्रस्ताव दिया ही नहीं है। तो फिर इकोनॉमी को बूस्ट कैसे मिलेगा? उसके बारे में निर्मला सीतारमन ने कुछ समय पहले बेंगलोर में अपने एक भाषण में यह बोला है कि सरकार की भूमिका रहेगी कि अर्थव्यवस्था को वो फैसिलिटेट करे और प्राइवेट सेक्टर इकोनॉमी को बूस्ट देने में उसकी मुख्य भूमिका होगी। इंग्लिश में वो कहती हैं कि the government will play the role of a facilitator and the private sector will be the key driver of economic growth. यही नवउदारवादी दर्शन है जो कहता है कि सरकार को अर्थव्यवस्था से अपने आप को हटा लेना चाहिए और निजी क्षेत्र ही आ, सारी जिम्मेदारी निभाएगा निवेश बढ़ाने की और इकोनॉमी को बूस्ट देने की। ये एकदम बेवकूफी भरा आर्थिक सिद्धांत है। जब इकोनॉमी मंदी में रहती है, यानी डिमांड नहीं है, तो प्राइवेट सेक्टर उत्पादन बढ़ा बढ़ाएगा ही क्यों? ऐसे में फिर इकोनॉमी कैसे विकसित होती है? इसके बारे में कीन्स ने आज से 100 साल पहले आर्थिक सिद्धांत दिया था कि यदि इकोनॉमी मंदीग्रस्त है तो ऐसे में सरकार को अपने खर्चे बढ़ाने चाहिए, चाहे वो कर्जा लेकर करे, चाहे वो नोट छाप के करे। और सरकार यदि अपने खर्चे बढ़ाती है और उसके द्वारा रोजगार निर्मित करती है तो बढ़े हुए रोजगार के चलते चूंकि डिमांड बढ़ेगी तो प्राइवेट सेक्टर में उत्पादन बढ़ेगा, तो प्राइवेट सेक्टर में रोजगार की निर्मित होगी और कुल मिलाकर जो प्राइवेट सेक्टर का प्रॉफिट बढ़ेगा उसके चलते सरकार की टैक्स आमदनी बढ़ जाएगी, यानी सरकार के पास पैसे वापस आ जाएंगे और उधर इकोनॉमी को बूस्ट मिल जाएगा।
यही आर्थिक सिद्धांत महामारी के समय जो दुनिया भर की अर्थव्यवस्थाएं संकटग्रस्त हुई हैं, तो सारे विकसित देशों ने यही आर्थिक सिद्धांत का पालन किया है और उसके चलते तमाम विकसित देशों ने अपनी इकोनॉमी का 5, 10, 15, यहाँ तक कि यूएस में 20 प्रतिशत का उन्होंने इकोनॉमी में निवेश बढ़ाया है सरकारी क्षेत्र में। भारत अंदाज लगा रहा है, भारत सरकार, कि इस साल भारत सरकार अपने खर्चों में सिर्फ एक प्रतिशत की बढ़ोतरी करेगी। इससे इकोनॉमी को बूस्ट कैसे मिलेगा? यानी कुल मिलाकर सरकार इकोनॉमी को आगे बढ़ाने में कोई भूमिका निभाना नहीं चाहती। ऐसा क्यों कर रही है? इसके बारे में इस व्याख्यान में ज़्यादा बात करने का समय नहीं है, लेकिन कुल मिलाकर भारत सरकार के ऊपर जो आईएमएफ विश्व बैंक की शर्तें लगी हुई हैं, सरकार उन शर्तों का ईमानदारी से पालन कर रही है। वो शर्तें यही कहती हैं कि सरकार को इन्वेस्टमेंट नहीं बढ़ाना चाहिए और प्राइवेट सेक्टर, विशेषकर विदेशी पूंजी को देश में आने की खुली छूट मिलनी चाहिए और विदेशी कैपिटल आएगा तो जब उसको इकोनॉमी में इन्वेस्ट नहीं करना है क्योंकि डिमांड नहीं है, तो ऐसे में फिर सरकार निजीकरण करके सारे सरकारी क्षेत्रों को प्राइवेट करके उनको इंसेंटिव देगी कि तुम आओ और देश में इन्वेस्टमेंट करो। तो कुल मिलाकर ये पूरी जो फिलॉसफी है ये निजीकरण की ज़मीन तैयार कर रही है। यही इस बजट का असली मकसद है। और क्या हुआ बजट में, ये हम अगली बार चर्चा करेंगे। धन्यवाद।